आप देख रहे हैं headlines daily HD news. Madhya Pradesh Congress committee के प्रदेश सचिव राकेश सिंह यादव ने भाजपा की मोदी सरकार पर आरोप लगाया है कि कोरोना को लेकर आर्थिक पैकेज की घोषणा ने मोदी सरकार की जनता के प्रति जवाबदेही की पोल खोल दी है। गरीब वर्ग को आज भी मोदी सरकार की वित्त मंत्री से बिना राशन का आश्वासन मिला है। आज गरीब कोरोना वायरस और भूख से संघर्ष कर रहा है। वहीं वित्त मंत्री और अनुराग ठाकुर चुनावी घोषणा पत्र पढ़कर जनता को मूर्ख बना रहे हैं। देश में बिना तैयारी के लॉकडाउन करने के बाद भी व्यवस्था संभालने में मोदी सरकार के मंत्री तत्पर नजर नहीं आते हैं। कोरोना वायरस में आवश्यक सेवाओं में लगे डॉक्टरों के बीमे की घोषणा की गई, लेकिन मीडिया के पत्रकारों एवं पुलिसकर्मियों तथा सफाई कर्मियों के साथ ही प्रशासन के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के लिए सुरक्षा बीमा नहीं दिया गया, जबकि ये सभी अपनी जिंदगी को खतरे में डालकर दिन रात सेवाएँ दे रहे हैं। लेकिन मोदी सरकार की ये दोहरी नीति का परिणाम है कि देश के लिए लगातार सेवा कर रहे इन लोगों के लिए बीमे की सुविधा नहीं दी गई है। यह अत्यंत शर्मनाक है। कांग्रेस केंद्र सरकार से मांग करती है कि तत्काल अति आवश्यक सेवाओं में कार्य करने वाले प्रत्येक व्यक्ति का बीमा केंद्र सरकार कराए, जिससे कि सेवा देने वाले कर्मचारियों एवं पत्रकारों में सुरक्षा भाव आ सके। इस संदर्भ में माननीय प्रधानमंत्री को भी पत्र लिखकर मांग की गई है कि उपरोक्त विषय पर तत्काल निर्णय करके आदेश प्रदान किए जाना चाहिए।
केंद्र सरकार का जो पैकेज है, वो ऊँट के मुँह में जीरा के समान है। पैकेज में जो बातें कही गई हैं, वो भविष्य को लेकर है और वो भी इतना नाम मात्र की उनको आर्थिक मदद दी गई है। किसी को पाँच सौ रुपये की, किसी को छः सौ रुपये की, किसानों को दो हज़ार रुपये की, वो भी अगले महीने, अप्रैल में उनको मिलेगा। ज़रूरत आज है, लॉकडाउन आज है, आज तत्काल कैसे सहायता आप दे रहे हैं उनको खाद्यान्न पदार्थों की, अन्य चीज़ों की, मेडिकल की, मेडिकल में जो चीज़ सैनिटाइज़र है, अन्य चीज़ें लग रही, उसकी कोई जिक्र नहीं है। एक जिक्र उन्होंने करा है कि डॉक्टरों को पचास लाख का बीमा दिया है। तो मैंने माननीय प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखा है, उनसे निवेदन किया है कि डॉक्टरों के साथ पुलिसकर्मी, मीडियाकर्मी, स्वास्थ्यकर्मी लगातार 24 घंटे की ड्यूटी दे रहे हैं, उनको भी 50 लाख का बीमा से कवर किया जाना चाहिए, क्योंकि जितनी मेहनत डॉक्टर्स कर रहे हैं उतनी मेहनत ये तीनों सेक्शन के लोग कर रहे हैं। पुलिस वाले भी दिन रात लगे हुए हैं, जनता को कंट्रोल कर रहे हैं, मीडिया कर्मी लगातार खबरें पहुंचा रहे हैं और स्वास्थ्यकर्मी लगातार सफाई में लगे हुए हैं। तो इनको भी ये बीमा का कवर देना चाहिए, क्योंकि इनका काम भी उतना ही खतरनाक है जितना आज डॉक्टर्स अपने रिस्क लेके कर रहे हैं। तो केंद्र की सरकार है, उसको ये समझना होगा कि कोरोना से लड़ने के लिए आर्थिक पैकेज ऐसा दें कि वो सीधे लोगों को मदद मिले, सहायता मिले। सिर्फ एक चुनावी घोषणा पत्र जैसा पैकेज ना पड़े, उससे कोई जनता का फायदा नहीं होने वाला।